चोड़ा हा चोड़ा हा जीवन ऐसा चोड़ा हा एक सड़क शिक्षार के जिससे जीवन में उजी आ रहा है चोड़ा हा चोड़ा हा चोड़ा हा बहनों हमें आज सीखना है अक्षर र और अ ये है रसी का गठा अरे ये क्या देखो रसी ने लिख दिया अक्षर र ये है अक्षर र रसी अक्षर र तुम ये मत सोचना कि आज मैं उदास हूं मैं जरा काम करते करते ठक गई थी चलो कोई बात में अच्छा बेनों अब तक तुमने ये तो अंदाजा लगा ही लिया होगा कि सारे अक्षर बनाने में कुछ टेड़ी मिड़ी लकी रे कुछ सीधी लकी रे कुछ आधे पूरे गोले से ही कितने अक्षर बन जाते हैं है ना तो चलो अब हम सीखेंगे अक्षर रह चोटे चांद जैसे लकी बिंदी दूम वाली चोटी लकी अर उसके ऊपर वही छत वाली लकी और बन गया अक्षर रह एक बार फिर देखें अच्छा बैनू एक बात तो बताओ कि छत वाली लकीर तो हर अक्षर में लगती है और माल लो अगर कभी मैं लगाना भूल जाओं तो क्या तुम भी लगाना भूल जाओगी हाँ नहीं ना कभी मत भूलना वैसे लिखते लिखते खुदी आदत पढ़ जाती है छत वाली लकीर की इसलिए थो नहीं भी लगाना ने भूलती अच्छा अब मैं चलू फिर आउंगी हाँ तुम दोनों अचानक इस तरह यहां रे यह देखकर मुझे बहुत अच्छा लिगा और तुमने जो में लिए इतना कुछ किया है मेरी गौरी को जबान दी है तुमने अरे वे गीता एक ही बात को कब तक दराजिरा होगी अच्छा यह बताओ चिठी लिखोगे वहां से हर अपते एक चिठी और तुम हाँ जरूर लेकिन यहां गाओं में डाक में जरा मुश्किल होती है तुम ऐसा करना वहां पहुँचकर अपना पता लिख भीजना तुमने कोशिश करूँगी मैं जरूर लेकिन गीता तुम्हारा कहीं और जाने का तो कोई इरादा नहीं है ना अभी क्या कह सकती हूं वैसे गाओं में एक दो लड़िया हैं जो स्कूल को चला सकती है एक बात गाओं गीता जब तुम सब को छोड़ चाड़ कर गाओं चली गई थी ना तो मुझे अधर बड़ी बात कह रहे हूं हां मैं मानती हूं कि गाओं काफी बदल गया है मगर इसका श्रे तो वहां के लोगों को जाता है ना और खास तोर से वहां की महिलाओं को अरे यह तो बहुत देर हो गई अपना सामान तो देख लो तुम्हारी बातों में ध्यानी रहा अरे मश्गू हो समान बाहर निकालो गई क्यों पहचान गई न हम सब इसे खाने में डालते हैं तो जड़ा इसे वहां से देखो इन सब अध्रकों को मिलाकर बना है आ और आ से ही तो शुरू होता है अध्रक एक बार फिर देखो अध्रक मिलाकर लगते हैं आ अरे अरे कहां चल दे भई मैंने कहा ना कि जब तक पूरे अक्षर नहीं सिखा दूंगी तब तक मैं तो इसी तरीके से आती रहूंगी हां तो सुनो आज हम लिखना सीखेंगे अक्षर अ चोटा आधा गोला बनाया यू एक आधा गोला और बनाया चोटी लकी खड़ा डंडा चत्वली लकी और ये चोटा आ एक बार फिर को याद रहें का ना दिको सब याद रखना बूलना नहीं नहीं तो मैं तुमसे नराज हो जांगे यहां अच्छा जी अब मैं चलती हूं नमस्टे के लौक वरादे लोगी दो दो गीता तुम अपनी सेर का बिल्कुल जान रहना है? मैं तरोख कुझी निकी तू भी अपना है नहीं दो जा रहे हो कहारे उसकी दो मैं ताने पीने का पूरा जान दर्गता हूँ ने बैसा है अजय है था है ने घुए यह देखो उंची उंची इमारते जो अपने गाउं में तो नजर आती नहीं है तो इसे कहते हैं शहर श हर शहर किसी भी शहर में जाओ तो हर तरफ सडकों पर चलती हुई मोटर कार दिखाए दिती है कर आ र कार यह है अध्रक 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 जो खाने का स्वाथ बढ़ाता है और स्वास्त के लिए भी अच्छा है अध्रक यह क्या है मीठा और रस्तार अ इसमें मूती जैसे लाल दाने होते हैं अब चब भी तुम अनार देखोगी तो तुम्हें खुद बखुद याद आ जाएगा अ न आ र अनार कांवार अध्रक अभी कंम्ला अभी तक तेरी घीता भेंजी न आई अच्छा गीता दिदी मेरी तो घीता भेंजी ऊगई अग तेरी तो कुछ न लगी क्यों लगे क्यों लगें तो न यहद्र बेटी समान है तो मौसी फिर कैती क्यों ना अरी मों को सरम लगे है अच्छा एक बात बता मौसी गौरी तो ना सताती है तेरे को गौरी सताने से बाद जा जावे तो गौरी नाम कैसे रहे उसका वो सलेट तो छूटे ना उसके गले से उसी पर लिख लिख के सताव है मुझे मौसी अब तो फिर से बोलने लगी है अरी कोई अलसी बोगे है ऐसा अच्छा लगे है पर मुझे न बोले मुझे तो उसी मरी काली तक्ती पर लिख लिख के चिड़ा वे एक बात कहो मौसी कर मेरी माने ना तो तू उससे दोस्ती कर ले अरे क्यूं देख इसकूल जाते तो तेरे को सरम ल अच्छी है मौसी तो सब बात तो करके देख जब प्रेम भाईया को यह पता चले का कि उसकी माने पढ़ना लिखना सीख लिया है तो कि इतना अच्छा लगे है उससे हैं रेंदे क्यों बावला बनाव या मुझे हैं पचास बरी के दिया यह मेरी उमर ना पढ़ने लिखन अच्छी यह पढ़ लिखके छोडियां रज बन जावें पर तुझे और सुदा को देखके तो ऐसे कलेजे में ठंड़क पढ़ जावें सच्छी मॉसी ये तुक्या रही है इसी बाहन है तुने मेरी भ Jaichet टारीन कर दिए ने जिसकी टारीब पररूं न उसकी पितायी भी कर दीँ मेरे को दरा किया मॉसी सची काओ मेरे को किता बिमा लेगी न तुम्तभी न रोओंगी वे स्रम हड़ी क्यों मारूं गिरी तुझे मैं तु सदा खेले हर से फूले मुझे तरफ च्छाही लगेगा राइट अरे अभी तक ना आई गीता बस भी आ गई होगी अब तक मौसी एक बात कहूं कभी-कभी देर हो जाए ऐसे तो फिर ऐसा आरी मैं चलू है तु कह दियो भेंजी से कि मैं अरे नाम ओसी तु बैठ तो जहां इती दे ठेरी है थोड़ी दर और ठेर जा आती होगी तरी गीता बेटी यह है अकबार कि अ ख ब आ अ अ र अकबार जिससे हमें सारी दुनिया की खबरे मिलती है कि दुनिया भर से खबरें इन मशीनों के द्वारा मिलती है इन खबरों को छाट कर अपने काम की खबरें कम्प्यूटर से बना ली जाती है और उन्हें जोड़कर अखबार का रूप दे दिया जाता है उसका फोटो खीच कर एक नेगेटिव बना लेते हैं और नेगेटिव का फोटो एक प्लेट पर ले लिया जाता है और यही प्लेट मशीन में लगा कर उससे हजारों अखबार च्छाप लिए जाते हैं फिर अखबारों को एकटा करके बंडलों में बांध दिया जाता है और इस तरह हम तक पहुचते हैं यह अखबार अले आगे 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 जाबरा महसी जी पीरा बेतिक योरी कैसा लगा से है है महसी जी वात सुझ ऐसी खबर लाई हूं तेरे लिए सुनेगी ना तो एक बना से साड़ी दिलाएगी मुझे अरे भेंजी तु एक क्या दो दो ले लिजो पर खबर तो बता अभी बताती है यह दे क्या लिखाया था इसमें दिखा है कि तेरा प्रेम जो है ना वो भारत की टीम में आ गया है और अगले एशयाय केलों में भारत की तरह से हिस्टा लेगा कहा है लिखाया यह ने ये है जोगा खबरना जीखोड़े एपए पढ़ना थीखोड़े र, पैर, श, ह, र, शहर, आ, ख, बा, आ कड़ंड, र, आखबार, आ, त, र, क, अधरक, र, ज, क, र, आजगर, बेहनों हम आज सीखेंगे एक अक्षर, त, और, ओ की मात्रा, ये तोटा है, तुमने इसकी चोँच तो देखी होगी, पर ये नहीं सोचा होगा, कि तोटे की चोँच बिल्कुल अक्षर, त, ज, ऐसी लगती है जरा गौर से देखो, त, से तोटा, तोटे की चोँच, अचोँच बिल्कुल त, ज, ज, ऐसी सबको मेरी हाँ चोड़ कर नमस्ति, देखो ना बेहनो, सीखने सिखाने में कुछ इतनी मज़ेदार बाते होती हैं, कि कुछ और बात हो ही नहीं पाती, खेट, और बाते तो होती ही रहती हैं, पढ़ना, पढ़ाना, पहले है न, हाँ जी, तुम्हें तो मालूम है न, कि पढ़ने और लिखने से फाइदे कितने हैं, तो बेहनो, आज हम लिखेंगे अक्षर ता, हाँ, बहुत ही आसान है, देखो, एक घूमी हुई लकीर बनाई यू, इसके साथ एक खड़ा डंडा बनाया ऐसे, फिर छत वाली लकीर, और ये बन गया अक्षर ता, अरे, ये तो बहुत ही आसान है, एक बाद फिर देखो, तो फिर आपने मना कर दिया ना, ये तुम्हारी जिंदगी का मना है, इसमें मैं बोलने वाली को, आपी तो सब कुछ हो, बैंजी, फिर भी का मना, इसका फैसला पर तुम्ही को करना है ना, देखो, तुम मेरे पास पढ़ने आई, मैं तुम्हे पढ़ा रही हूँ, लेकिन आगे और इतना पढ़ना है, इसके बार में तुम्ही को सोचना है ना, इसके बैंजी, मैं उसका पर तुम्ही को सुना करना तुम्ही को, तुम्ही को कोई भी हो, अब तो तेरा अधी थी है ना, उसे अंदर लाओ, कुछ खिलाओ पिलाओ, फिर जो जी मेरे आए, पहले ना, अच्छा अपना सामान मांग लो बेहन, साज होने सिर पहले हमें चलना है, चलना है, वगल मेरे को कहा जाना भी है, तेरी सास ने बुलाया है तुझे, जब में उस घर में ब्याक के आई थी ना, भीया, तो मैंने यही सोजा था, कि अब तो बस मेरे अर्थी ये निकलेगी उस घर से, पर, तेरी सास बिलकुल बदल गई है, तुम चलो तो सही, मगर मैं तो नहीं बदली हूँ भईया, मेरी तो अभी शिक्षा भी अधूरी है, सब सबने अधूरे हैं, मैं अब वहां तभी जाओंगी, जो मेरा पूरा सम्मान होगा, वो भी होगा, तू चल तो सही, नहीं भईया, अभी मेरे को नहीं जाना, मेरी सिक्षा भी अधूरी है, अगर तू नहीं गई, तो अनर्थ हो जाएगा, वो कह रही थी, अगर कमला नहीं आई, तो मैं अपने बेटे की दूसरी शाधी कर दोंगे, अगर ये कर सकती है, तो ये भी कर ले, मैं बे सहरा नहीं हो गईया, मेरे को भी अपने हक के लिए लड़ना आता है, ये लहला हाते हुए हरे भरे खेत, गाउं की शोभा है, इत खेतों की हरयाली, आखों को सुक और मन को शान्ती दीती है, ये है खेत, ख, ए, त, खेत, त, क, ल, ई, तकली, ये तकली ही रुई से धागा बनाने की काम आती है, तकली अच्छा, जड़ा बताना, जब हम घर बंद करती हैं, तो उसमें क्या लगाती है, त, आ, ल, आ, समझ गई न, ये है ताला क्या बताओ पंटा, अपके फेरे में तो आनन्द आ गया, अच्छा, कहां गये थे इस बार, पटना, अपने सुबे बिहार की राजतानी है, बही क्या क्या देखा वहाँ, पहले तो गंगाजी पाथ ये खा, मिलो तक पानी, और उस पर एक बड़ा पारी फुल, मगर वहाँ पाथ इतना चोड़ा कैसे हो गया, अब बनारेस से पटना तक पहुंसते पहुंसते तीन नदिया और गंगाजी में मिल जाती है, जय गंग जय गंगे, ओ जी गोल कारवेखा, 25 मीटर उच्चा, वह एक महाल की चीज है, भार सीडियां बनी है, जिन पे चड़कर पूरा पटना शेहर वखाई देता है, और गंगाजी भी नजर आती है, मगर दर्शन, ये है क्या? गंगा नदी के किनारे बसा है पटना शेहर, गंगा पर बना पुल भारत के बड़े पुलों में से एक है, इस पुल से गंगाजी का नजारा बस देखते ही बनता है पटना में ही अंग्रेजों की बनाई हुई एक बड़ी गोल कोठरी है, जिसे गोल घर कहते हैं, इस पर से पूरा पटना शेहर दिखाए देता है, इसे अनाज रखनी के लिए इस्तेमाल किया जाता है समराथ अशोग की बसाई नगरी पाटली पुत्र के खंडरों से हजारों साल पुरानी उस बस्ती की शान पता चलती है पटना साहिब सिखों के आखरे गुरू, गुरू गोविन सिंजी का जन्म स्थल है पटना साहिब का गुरुत्वारा भी अम्रित सर के हर मन्दर की तरह पवित्र तीर्थस्थल माना जाता है क्या बढ़ाओ पंता, क्या जगह है? पंको ऐसी शानती मिलती है, जैसे बंदा स्वर्ग विच पहुच गया हुए आहाहाहा यह देखो, इस मात्रा को हम पहले भी देख चुके हैं, पर इसमें थोड़ा सा अंतर है यह एक खड़ा सीधा डंडा और उस पर यह मात्रा तो यह बन जाती है ओकी मात्रा जो हर मात्रा की तरह हर अक्षर में ओकी आवास जोड़ देती है, जैसे ल ओकी मात्रा लो, द ओकी मात्रा दो, ब ओकी मात्रा भो, स ओकी मात्रा सो, ज ओकी मात्रा जो, ह ओकी मात्रा हो, और ध ओकी मात्रा धो एक बार, फिर से धो, फो, जो, सो, बो, दो, लो, ओकी मात्रा सबको मेरी हाथ जोड करने मस्ते तो बेहनों, आज हम लिखेंगे ओकी मात्रा छोटे ओकी मात्रा इसमें सबसे पहले ये खड़ा डंडा बनाया यू उसके उपर ये एक बिंदी बनाई ऐसे और उससे मिलाकर ये टेड़ी लकीर यू फिर वही प्यारी सीचत वाली लकीर ये बन गी ओकी मात्रा एक पर फिर अरे पिछकारी से ये हरे लाल नीले रंग क्यों फेके जा रहे हैं? हाँ, होली है भै होली है ह, ओ, ल, इ, होली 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 है हवाल चले छोड़ो भी यार काम करने तो बिचारे को एक काम से कौन रोकता है मकर आज तो हो लिए वो बात तो ठीक है पर रंग डालने से पहले उससे पूछ दरूर लेना हाँ हाँ पूछ लेंगे हो लिए है हो लिए हाँ होली है भैं होली है हो लई होली ये देखो तुम्हारी जानी पहचानी मोतरकार तड़ रही है इसे आम जबान में मोटर ही कहते हैं म ओ ट र मोटर तो ता मो ये है रंग बिरंगी खुबसूरत सी तितली त त पर छोटी की मात्रा त ल और ल पर बड़ी की मात्रा तितली जब हम खुले आंगन में रात को लेते हैं तो हम ये आकाश में ये छिल मिल करते हुए तारे कितने अच्छे लगते हैं ये हैं तारी त आ र ए तारे का बड़ी की मात्रा तीर त का ल बड़ी की मात्रा तकली त आकरंडा ल आकरंडा ताला त आकरंडा र ये तारे ता छोटी ए की मात्रा ता ल बड़ी की मात्रा तितली मा ओ की मात्रा का बोर चोड़ा हा चोड़ा हा जीवन ऐसा चोड़ा हा चोड़ा हा जीवन भर मेलत की जगर पे हमको चलते जाना है रहा में शिक्षा दी चला के अपनी मंजिल पाना है रहा हा जोड़ा हा जोड़ा हा जोड़ा हा जोड़ा हा जोड़ा हा झाल झाल